Hello everyone, welcome to zchem chemistry classes. तो भाई इस वक्त हम पढ़ रहे हैं chemistry of carbohydrate और उसका ये हमारा लेक्चर नंबर थर्टीन है और इसमें हम पढ़ रहे हैं इंटर कन्वर्जन ऑफ मोनोसैकेराइड, जिसमें से आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन पढ़ने वाले हैं। उस रिएक्शन का नाम है हमारा Lobry de Bruyn van Ekenstein rearrangement reaction. भाई जितना टिपिकल इसका नाम है ना, उतनी ही आसान ये रिएक्शन होती है। चलिए एक बार देख लेते हैं इसमें होता क्या है, कौन रिएक्शन करता है, बनता क्या है। तो मैं आपको एक बार बता दूं ये कन्वर्जन किस चीज का भाई, जब हम ग्लूकोज है, अगर उस ग्लूकोज में हम डाइल्यूट बेस डाल देते हैं, मतलब डाइल्यूट एनओएच डाल देते हैं, तो वहां से आपको क्या मिलता है, मैनोज और फ्रक्टोज, इन दोनों का एक हम बोल सकते हैं कंबाइंड प्रोडक्ट आपका मिलता है। यानी हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, जैसे कि अगर आपसे कहा जाए ग्लूकोज का सर स्ट्रक्चर क्या होता है, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बना ले, ये हमारे पास होता है, यहाँ पर होगा सी एच ओ, ठीक है सर, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, छह कार्बन होता है, नीचे कौन होता है, सी एच टू ओ एच होता है। बाकी इनमें क्या होता है भाई, हमें पता है सर वन टू थ्री, तीसरे नंबर कार्बन पर ओ एच हमारा इस साइड होता है, बाकी में ओ एच हमारा राइट हैंड साइड होता है। सर अगर इस स्ट्रक्चर की बात करें तो ये स्ट्रक्चर हमारा किसका होता है सर, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर होता है। इसमें तो मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम है नहीं। अगर मैं इसमें क्या डाल देता हूँ भाई, इसमें डाल दे, डाल देता हूँ मैं डाइल्यूट बेस, जैसे डाइल्यूट एनओएच डाल देते हैं, तो यहाँ से अपन को मिलता क्या है, यहाँ से हमें भैया दो प्रोडक्ट मिलते हैं। और दो प्रोडक्ट कौन कौन से मिलते हैं जरा हम बता देते हैं, और उनमें क्या क्या अंतर रहेगा ये भी बता देते हैं। भाई अंतर ये रहेगा कि जो हमारा प्रोडक्ट बनता है उसमें हमारा इसमें OH हमारा इस साइड आता है, H हमारा इस साइड आता है। सर इसको हम बोलते हैं मैनोज, क्या बोलेंगे इसको हम, मैनोज बोलते हैं। और दूसरा प्रोडक्ट जो हमारा बनता है वो क्या बनता है, उसको भी देख लेते हैं भाई। दूसरा जो प्रोडक्ट हमारा बनता है वो ये बनता है, क्या बनता है, यहाँ पर आ जाएगा सी डबल वन ओ और यहाँ पर सी एच टू ओ एच। आपको पता होगा सर ये स्ट्रक्चर जो होता है वो हमारा किसका होता है, फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर होता है। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ भाई, हमारे पास में क्या होगा, ग्लूकोज होगा, ठीक है ना, हमारे पास में क्या होगा, ग्लूकोज होगा। और जब ग्लूकोज को ग्लूकोज को मैं रिएक्ट कराता हूँ किसके साथ, डाइल्यूट बेस के साथ, तो मेरे को क्या मिलता है, मैनोज और फ्रक्टोज का एक कंबाइंड प्रोडक्ट आपको मिलता है। तो इसमें हमें जानना ये है भाई, बना तो हमने दिया, इसी रिएक्शन का ये नाम होता है हमारा Lobry de Bruyn van Ekenstein rearrangement reaction. बात ये होती है सर ये बना कैसे, इसकी मैकेनिज्म क्या है, तो हम एक काम करते हैं इसकी मैकेनिज्म देख लेते हैं। तो दो टाइप से है, जो नॉर्मली पाथ वन मैनोज बनाएंगे, फिर हम फ्रक्टोज को बना लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं भाई, इसकी बात करते हैं मैकेनिज्म की। यहाँ हम बात करेंगे मैकेनिज्म के ये दोनों प्रोडक्ट हमारे बने कैसे। तो देखिए भाई सीधी सीधी बात, आपको हम यहाँ पर पहले ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बना लेते हैं कि ग्लूकोज से तो रिएक्शन करवानी है, तो मैं यहाँ बना लेता हूँ सी एच ओ रहता है, यहाँ पर सी और यहाँ पर सी एच ओ एच का होल थ्राइस, और यहाँ पर लिख देता हूँ सी एच टू ओ एच। इधर मैंने ओ एच लगा रखा है, इधर मैंने एच लगा रखा है। भाई आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्यों? क्योंकि सर ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है। आपने कैसे लिख दिया सर ग्लूकोज का स्ट्रक्चर? आपने प्रीवियस क्लासेस हमारी दे रखी है तो आपको समझ में आ गया होगा सर ये ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है कि ग्लूकोज में कितने कार्बन होते हैं हमारे पास, सिक्स कार्बन है, C H, C H O, C O H और एच। ये तो हमने जैसा वैसा का वैसा लिख दिया। उसके बाद में एक दो तीन कार्बन पर एक एस, एक एक ओ एच है, इसलिए मैंने क्या लिख दिया यहाँ पर सी एच ओ एच का होल थ्राइज और नीचे सी एच टू ओ एच ये लिख दिया। अभी मैं अगर इसमें डालता हूं मान लीजिए डाइल्यूट बेस, डाइल्यूट NaOH डाल दिया मैंने, सर इससे होगा क्या, इससे होगा क्या? तो आपको इसमें एक चीज पता होनी चाहिए भाई, क्या कि सर अल्फा अगर हमारा कोई सी डबल बॉन्ड ओ है, कार्बोनिल कंपाउंड क्या होता है हमारा सी डबल बॉन्ड ओ, और इससे जो भी कार्बन लगा होता है ये हमारा कार्बन अल्फा कार्बन कहलाता है, और इससे जो भी हाइड्रोजन लगे होंगे उन हाइड्रोजन को हम अल्फा हाइड्रोजन कहते हैं, और अल्फा हाइड्रोजन है ऑलवेज एसिडिक इन नेचर। ये हमारे जो हमारे अल्फा हाइड्रोजन होते हैं ये कैसे होते हैं, हमारे एसिडिक नेचर को होते हैं। एसिडिक नेचर के मतलब क्या है भैया, अगर हम इसमें बेस डालेंगे तो आराम से निकल के चले जाएंगे। सर कैसे निकल के चले जाएंगे बताइए एक बार, हम चलो इस काम कर लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करें, आपने क्लास ट्वेल्थ वगैरह में आपने पढ़ा होगा एल्डोल रिएक्शन, वहां पर क्या होता है हमारा कुछ इस टाइप से होता है, मान लीजिए ना, अगर मैं इसमें बेस डाल देता हूँ, क्या डाल देता हूँ बेस, तो ये हमारा अल्फा कार्बन है, अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन को बेस क्या कर लेता है, निकाल लेता है, और निकालने के बाद बनता क्या भाई, ये बन जाता है सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर है सी एच टू। भाई H प्लस यहाँ से निकल रहा है, इसका मतलब ये एसिडिक हाइड्रोजन होगा। सर एसिडिक हाइड्रोजन क्यों है, इसका रीजन ये है भैया कि अगर मैं यहाँ से H plus को निकाल दूं तो जो नेगेटिव आएगा वो नेगेटिव कॉन्जुगेशन में चला जाता है, यानी रेजोनेंस में चला जाता है, जिसकी वजह से वो क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है। भाई मैं यहाँ से ये कह सकता हूँ, अगर यहाँ से H प्लस निकलने के बाद अगर उसका नेगेटिव स्टेबल हो रहा है तो यहाँ वाला H जो है वो क्या होगा, हमारा एसिडिक नेचर का हाइड्रोजन होगा। तो सर हम यहां से ये बोल सकते हैं कि अल्फा कार्बन पर जितने भी प्रोटॉन होते हैं या जितने भी हाइड्रोजन होते हैं वो सारे के सारे हमारे एसिडिक नेचर के होंगे। सर अगर हम यहां पर आए, क्या इसमें आपको कोई अल्फा हाइड्रोजन दिख रहा है? ये सी एच ओ क्या होता है भाई, सी एच ओ को हम ऐसे नहीं लिख सकते, कैसे सर? सी एच ओ को तो हम ऐसे लिख सकते हैं, सी डबल बॉन्ड ओ और एच बिल्कुल लिखा जा सकता है, और ऐसे लिखा जा सकता है तो हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर क्या इसका अल्फा कार्बन का ये होगा, यानी बेस जब मैं डालूंगा तो यहां से ये करेगा क्या, यहां से ये करेगा सर इस अल्फा हाइड्रोजन को यहां से निकाल लेगा, क्योंकि हम जानते हैं Na प्लस ओ एच माइनस होता है, तो ये ओ एच माइनस क्या करेगा, यहां से H प्लस को लेकर एच टू ओ निकाल लेगा। सर बाकी क्या बना, बाकी क्या बना जरा देखना यहाँ पर, यहाँ पर कौन है भाई, सी एच ओ है, ठीक है, यहाँ पर कौन होगा सी, इससे ओ एच है, यहाँ आ गया सर नेगेटिव, क्यों? क्योंकि H प्लस निकल के जाएगा तो यहाँ नेगेटिव बचेगा, बाकी नीचे जैसा है उसको वैसा का वैसा हम लिख देते हैं, सी एच ओ एच का होल थ्राइस और ये हो जाएगा हमारा सी एच टू ओ एच। इसमें तो सर कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब यहां से क्या होगा, यहां से होता है हमारा रीअरेंजमेंट। इसको मैं वापस से C double bond O H के फॉर्म में लिखता हूं। यहाँ पर एक इसके पास एच है और एक डबल बॉन्ड ओ है, कुछ इस टाइप से लिख देता हूँ। अब इसमें होगा क्या, यहाँ रीअरेंजमेंट होता है। कैसे होगा भाई, ये नेगेटिव ही आएगा यहाँ पर डबल बॉन्ड क्रिएट करेगा और ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा हमारा ऑक्सीजन की साइड। तो सर यहाँ से क्या बनेगा हमारा, यहाँ से भाई हमारे पास ये फॉर्म बन जाएगी कि यहाँ पर कौन होगा, सी एच, और इस पर क्या आ जाएगा सिंगल बॉन्ड ओ और ओ पर आ जाएगा नेगेटिव, यहाँ पर आ जाएगा डबल बॉन्ड सी और इस पर है ओ एच, और यहाँ पर क्या होगा सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे आ जाएगा सी एच टू ओ एच। मुझे लगता है इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होनी चाहिए। अगर मैं मान लीजिए इसमें वापस से प्रोटोनेशन कराता हूं, क्योंकि वाटर मेरे पास है, वाटर मेरे पास है और यहाँ पर आराम से H प्लस आपको मिल जाएगा। अगर H प्लस को दूंगा तो मेरे पास में क्या है, जहां से H प्लस निकला है वहीं H प्लस हमें लगाना है। सर कैसे लगाएंगे, तो यहां से हमारे पास पॉसिबिलिटी क्या होती है, अगर ये हमारा नेगेटिव वापस से यहाँ आता है, ये बॉन्ड हमारा वापस से इधर टूटता है, तो यहाँ पर क्या है पॉसिबिलिटी हमारी दो बन जाती है। सर दो कौन कौन सी पॉसिबिलिटी बनेगी, दो पॉसिबिलिटी ये बनेगी कि यहाँ पर जो OH है वो किस साइड है, ये OH दोनों साइड जा सकता है। अगर हमारा जो H है वो कहाँ आगे जुड़ता है, लेफ्ट हैंड साइड जुड़ता है तो OH राइट हैंड साइड होगा, अगर H राइट हैंड साइड जुड़ता है तो OH लेफ्ट हैंड साइड होगा। कहने का मतलब है, कहने का मतलब है सर यहां से हमारे पास दो पॉसिबिलिटी बन जाएंगी, यहां से हमारे पास दो पॉसिबिलिटी बन जाएंगी और दो पॉसिबिलिटी वो कौन कौन सी बनेगी वो देख लेते हैं जरा सा, है ना। चलिए एक काम करते हैं, पॉसिबिलिटी को देखते हैं कि हमारे पास में कौन कौन सी पॉसिबिलिटी बनने वाली है। देखिए अगर ये हमारा जो नेगेटिव है, ये नेगेटिव इधर आता है तो बॉन्ड ब्रेक होगा भाई, इधर होगा ना, ये नेगेटिव आता बॉन्ड इधर ब्रेक होगा, तो इससे क्या हो जाएगा, इससे ये हो जाएगा, ये नेगेटिव यहां से खत्म, यहां पर कौन आ जाएगा, यहां पर तो वही वापस से बन जाएगा सी एच ओ, और ये जो बॉन्ड ब्रेक होगा यहां से बॉन्ड ब्रेक होने के बाद इस पर एक हाइड्रोजन आ जाएगा हमारा इस साइड, जैसा था वैसा का वैसा बनेगा। दूसरा, अगर ये नेगेटिव यहां है, बॉन्ड ऐसे ब्रेक होगा तो OH किस साइड आ जाएगा, इस साइड, यानी यहां से बॉन्ड ब्रेक होगा और ये जो OH है, ये जो OH है वो इस साइड आ सकता है, H हमारा इस साइड लग सकता है और यहां पर हो जाएगा हमारा CHO। कहने का मतलब दो पॉसिबिलिटी बनी। जब वापस से इस तरह की फॉर्म बनेगी, H प्लस को जुड़ना है नेगेटिव से, यहाँ जो नेगेटिव आएगा, अब वो नेगेटिव दोनों तरफ आ सकता है भाई, अगर इधर H भी जुड़ सकता है या इधर भी H जुड़ सकता है। अगर इधर H जुड़ा है तो वापस से आपका कौन बन गया भाई, ग्लूकोज।
कौन बन गया? ग्लूकोज। लेकिन H अगर इस साइड जुड़ेगा तो बन जाता हमारा मैनोज। तो ग्लूकोज से तो हमें कोई मतलब है ही नहीं, ग्लूकोज से तो हमें कोई मतलब है नहीं, क्योंकि ग्लूकोज तो हमारे पास था ही। हमको क्या चाहिए था? मैनोज चाहिए था, मैनोज मिल गया। भाई ग्लूकोज जो है वो वापस से इसी रिएक्शन में वापस से बन जाएगा और मैनोज आपका बनता हुआ जाएगा। तो मुझे लगता है हमने क्या पढ़ा भाई, हमने ये पढ़ा सर हमारे पास था ग्लूकोज, ग्लूकोज में डाइल्यूट बेस डालते हैं, डाइल्यूट बेस डालने पर आपको मैनोज भी मिलता है, फ्रक्टोज भी मिलता है। भाई मैनोज कैसे मिला? सीधा सीधा हमें पता चल गया, हमने बेस डाला, अल्फा पोजीशन से हाइड्रोजन निकाला, उसने इनोलेट फॉर्म किया और वापस से जब नेगेटिव आया तो उसमें जाकर H प्लस जुड़ा, तो आपको दोनों साइड जुड़ता है, जहां से आपको ग्लूकोज भी मिलता है और आपको मैनोज भी मिल जाता है। सर मैनोज तो हमें मिल गया ग्लूकोज से। अब बात आती है कि सर हमें अगर हमें मिलना चाहिए क्या, फ्रक्टोज, तो फ्रक्टोज हमें कैसे मिल रहा है ग्लूकोज से, ये बता दीजिए। चलिए सर एक काम करते हैं, फ्रक्टोज की कहानी भी जान लेते हैं, फ्रक्टोज हमारा कैसे बना। यहाँ पर हम क्या करते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं पहले। ग्लूकोज क्या होगा भाई, C H O C double bond O, ऐसे लिख देता हूँ, C double bond O H, और यहाँ पर क्या होगा सी, इधर हमारा ओ एच है, यहाँ पर हमारा क्या है एच है, यहाँ पर क्या होगा हमारा सी एच ओ एच का होल थ्राइस कर देता हूँ, है ना, बार बार लिखने से बच जाएंगे, और यहाँ पर सी एच टू ओ एच रहेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। सर किसका फॉर्मूला है हमारा, ग्लूकोज का फॉर्मूला है, इसमें हमें कोई प्रॉब्लम है नहीं। अब हम ये देखना चाहते हैं कि हमारा फ्रक्टोज कैसे बन रहा है, वापस से वही करेंगे। सर क्या करेंगे, हमने बेस डाल रखा है डाइल्यूट, है ना, डाइल्यूट बेस डाल रखा है, वो क्या करेगा भाई, यहाँ से H प्लस को लेगा इस पोजीशन से, ये वाले H प्लस को यहाँ से निकाल लेगा, H प्लस को निकालेगा तो क्या बन जाएगा sir, C double bond O, और यहाँ पर है H, यहाँ पर आ जाएगा C और यहाँ OH है, और नीचे हमारा सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे सी एच टू ओ एच है, ठीक है सर। वापस से वही होना है, क्या होना है, यहाँ जो नेगेटिव आया है, यहाँ पर जो नेगेटिव आया है वो कॉन्जुगेशन में जाएगा, इधर हमारा इनोलेट फॉर्म करेगा, ठीक है सर, इनोलेट फॉर्म कर लेता है, यहाँ से ये जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा हमारा ये C single bond O negative, यहाँ पर H जुड़ा हुआ है और यहाँ पर आ जाएगा डबल बॉन्ड C और इस पर OH है और नीचे सी एच ओ एच का होल थ्राइस है और यहाँ पर बन जाएगा सी एच टू ओ एच। अभी कोई प्रॉब्लम नहीं सर। वापस से जैसे वहां पर हमने प्रोटोनेशन कराया था, अब प्रोटोनेशन जरूरी नहीं कि यहाँ पर अरेंजमेंट करके यहाँ नेगेटिव आए, भाई ये H प्लस डायरेक्ट नेगेटिव से भी लग सकता है, अगर रीअरेंजमेंट करके नीचे आएगा तो मैनोज बन जाता है, और नहीं आया तो वो डायरेक्ट हाइड्रोजन हमारा इसी ओ एस ओ से जाकर लग जाएगा, यहाँ डबल बॉन्ड और ये कार्बन, यहाँ ओ एच और यहाँ पर सी एच ओ एच का होल थ्राइस हमारा रहेगा और नीचे आ जाएगा हमारा C H two O H. Sir इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। अब ये जो हमारा बना है ये हमारा क्या बन गया, ये इनोलेट आयन बना है ना, ठीक है, अभी इसके बाद में हमें क्या करना है, अब, अब वापस से इसमें बेस डालेंगे, वापस से क्या डालेंगे भाई, बेस डालते हैं। तो बेस का काम क्या है भाई, H प्लस को निकालना है। अब H प्लस को वो कहाँ से निकालेगा, अब H प्लस इसमें अल्फ, कोई कार्बन कंपाउंड नहीं बचा, तो यहाँ से OH से H निकालेगा, वो भी ईन वाले से, यानी डबल बॉन्ड कार्बन पर लगे हुए OH से निकालने वाला है। अब ये वाला भी OH लगा है, ये वाला भी OH निकाला है, वो कहाँ से निकालना है, कार्बन नंबर सेकंड वाले के OH से H प्लस को निकाल लेगा। निकाल लेगा तो सर क्या बचेगा यहाँ पर, C, यहाँ पर तो OH है ही है, यहाँ पर भी H है, यहाँ पर क्या आ जाएगा डबल बॉन्ड C और यहाँ पर आ जाएगा O नेगेटिव। बाकी नीचे जैसा है सी एच ओ एच का होल थ्राइस वो वैसा का वैसा रहेगा और नीचे आ जाएगा सी एच टू ओ एच। बस इतना काम करना है। इसके बाद सिंपल सी कहानी क्या है, ये निगेटिव इधर रीअरेंजमेंट करेगा, वापस इधर बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से हमारा बन जाएगा ये C और यहाँ पर क्या है OH और इस पर क्या है एक H, इस पर आ जाएगा नेगेटिव क्योंकि बॉन्ड इधर ब्रेक किया, या सिंगल बॉन्ड बचेगा और यहाँ पर आ जाएगा डबल बॉन्ड O और ये आ जाएगा सी एच ओ एच का होल थ्राइस और नीचे आ जाएगा सी एच टू ओ एच। अभी क्या करना है सर, वापस से प्रोटोनेशन कराएंगे, अभी H प्लस यहाँ पर नेगेटिव, वहां H प्लस ले लेगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक H पहले से था, एक और पहुंच जाएगा तो क्या हो जाएगा सी एच टू, तो ये बन जाएगा सी एच टू और इस पर है एक ओ एच, नीचे सी डबल बॉन्ड ओ और नीचे है सी एच ओ एच का होल थ्राइस, वापस आ जाएगा सी एच टू ओ एच। बस वही इतना ही करना था। ये स्ट्रक्चर किसका है सर, आपको नजर आ गया होगा कि यही स्ट्रक्चर हमारा फ्रक्टोज का। मुझे लगता है रिएक्शन समझ में आई होगी, एक बार फिर से देख लेते हैं हमने क्या किया है। भैया हम रिएक्शन पढ़ने वाले थे, हमें रिएक्शन करनी है Lobry de Bruyn van Ekenstein rearrangement reaction. इसमें करना क्या होता है, हमारे पास ग्लूकोज होता है, उसमें हम डाइल्यूट बेस डालते हैं और डाइल्यूट बेस डालने के बाद आपको दो प्रोडक्ट मिलते हैं, एक मिलता है मैनोज, दूसरा मिलता है फ्रक्टोज। सर मैनोज में क्या होता है, बिल्कुल ग्लूकोज जैसा स्ट्रक्चर होता है, बस सी टू पोजीशन पर भी ओ एच आपका लेफ्ट हैंड साइड होता है, ये मैनोज हो जाता है। और फ्रक्टोज का स्ट्रक्चर आपको पता है, हमें जानना ये है सर ये बना कैसे, बनने के लिए हम इसकी मैकेनिज्म देखते हैं। मैकेनिज्म में क्या हुआ, जब हमने ग्लूकोज में डाइल्यूट बेस डाला तो उसने क्या किया, अल्फा पोजीशन से हाइड्रोजन को हटाया और यहाँ पर आ गया नेगेटिव। जब ये नेगेटिव रीअरेंजमेंट में जाता है, वापस से आता है, वापस से आने पर यहाँ पर जो नेगेटिव बनता है उस पर आपका H प्लस जो होगा वो आपका लेफ्ट हैंड साइड भी लग सकता है और राइट हैंड साइड भी लग सकता है। लेफ्ट बनेगा तो वापस से ग्लूकोज बन जाएगा, यानी रिएक्शन रिवर्स चली जाएगी, और अगर राइट पे जाके लगता तो वहां पर क्या बन जाता है, आपका मैनोज बन जाता है। सर इस तरह से हमारा एक प्रोडक्ट आपका बन जाता है। सर दूसरे प्रोडक्ट में कैसे बनना है, तो दूसरे के लिए हमने ये कहा था जब हम डाइल्यूट बेस डालते हैं तो वहां से H प्लस निकलेगा ही निकलेगा। जब ये रीअरेंजमेंट में जाता है, जब हम H प्लस डालते हैं तो जो H है वो वापस से नेगेटिव कॉन्जुगेशन में ना पाए, उससे पहले ऑक्सीजन पे जाके लग जाता है और वहां जाके लग जाएगा तो यहाँ बन जाएगा OH, क्योंकि बेस तो रिएक्शन में ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो बेस वापस से क्या करता है, इस पोजीशन से H प्लस को निकालकर यहाँ नेगेटिव लाता है, नेगेटिव वापस से कॉन्जुगेशन में जाकर यहाँ पर नेगेटिव लाता है, H प्लस जोड़कर यहाँ पर हो जाता है सी एच टू ओ एच और हमारा बन जाता है फ्रक्टोज। तो मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आई होगी।
अभी ये ऑलमोस्ट हमारा मोनोसैकेराइड खत्म हो गया, अब हम डाइसैकेराइड करने वाले हैं, उसके बाद polysaccharide, after that chemistry of carbohydrate the end हो जाएगा। और ये हमने बहुत डिटेल से किया भैया ना, तो आप इसको शेयर करिए, लोगों को बताइए, ठीक है ना। Thanks for watching.